ऑस्ट्रेलिया में चल रहे t20 world cup से बड़ी खबर आई है। पाकिस्तान ने शिकस्त दे दी है साउथ अफ्रीका को। जी हां, बारिश ने खलल डाली इस मुकाबले पर भी और इस जीत के बाद से समीकरण जो है ग्रुप टू का वो बदल गया है। भारत पर इसका क्या असर पड़ेगा वो भी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, लेकिन पहले बता देते हैं कि पाकिस्तान बनाम साउथ अफ्रीका मैच जो है इसमें हुआ क्या। 33 रनों से जीत दर्ज की है पाकिस्तान ने और इसके साथ साथ पाकिस्तान अभी भी Semifinal की दौड़ में बना हुआ है। पाकिस्तान ने इस करो या मरो मुकाबले में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ एक खराब शुरुआत की, लेकिन बाद में स्थिति संभाली और 20 ओवर्स में 9 विकेट गंवाकर पाकिस्तान ने एक सौ पचासी रन बनाए और सबसे ज्यादा रन बनाए shadab khan ने, जिन्होंने 22 गेंदों पर बावन रनों की पारी खेली, 4 छक्के और 3 चौके भी जड़े। साथ साथ इफ्तिखार अहमद ने 35 गेंदों पर इक्यावन रन बनाए। साउथ अफ्रीका के लिए सबसे ज्यादा विकेट लिए ऑनरिक नोकिया ने, उन्होंने 4 विकेट चटकाए। फिर जवाब में चेज के लिए उतरी साउथ अफ्रीका की टीम ने 9 ओवरों में 4 विकेट गंवाकर उनहत्तर रन बना लिए थे। तभी बारिश के कारण मैच रुक गया। फिर आया डकवर्थ लुईस नियम, उसके अनुसार साउथ अफ्रीका को बनाने थे 14 ओवरों में 142 रन और अफ्रीका ने क्या किया, 9 विकेटों पर 108 रन बनाए और ऐसे में पाकिस्तान को मिल गई एक शानदार जीत। और अब उसका अगला मुकाबला 6 नवंबर को बांग्लादेश से है। पाकिस्तान की टीम जो है इस मैच को जीतना चाहेगी, जो कि ये बहुत ज़रूरी है उसके लिए, और ऐसे में 6 पॉइंट्स उसके हो जाएंगे अगर बांग्लादेश के खिलाफ वो जीत जाता है। और ये बात रही उसकी जीत की, लेकिन अब उस चमत्कार की बात करते हैं जो अगर नहीं हुआ तो पाकिस्तान की टीम जो है वो फाइनल फोर में नहीं पहुंच पाएगी। और ये चमत्कार दो में से किसी एक मैच में भी हुआ तो babar azam की टीम जो है वो सेमीफाइनल्स में पहुंच जाएगी। ये दो मैच हैं, साउथ अफ्रीका बनाम नीदरलैंड्स और भारत बनाम जिम्बाब्वे। अगर साउथ अफ्रीका या भारत में से एक भी टीम अपना आखिरी मैच हार जाती है तो बांग्लादेश पर जीत हासिल करने की स्थिति में पाकिस्तान Semifinal में पहुंच जाएगी। तो इस जीत के बाद से ओवरऑल अगर हम आपको बताएं क्या समीकरण हो गया है, पॉइंट बाय पॉइंट जरा हम आपको समझा लेते हैं। साउथ अफ्रीका अगला मैच नीदरलैंड से जीतकर 7 पॉइंट्स के साथ अपने ग्रुप में दूसरे नंबर पर रहते हुए Semifinal के लिए क्वालिफाई कर सकती है। अगर अफ्रीका अपना आखिरी मैच हारती है, साथ ही पाकिस्तान की टीम अपना आखिरी मैच बांग्लादेश से जीतती है, तो वो 6 अंक के साथ दूसरे नंबर पर रहते हुए क्वालिफाई करेगी। वहीं बात करें team india की, team india अपना आखिरी मैच जिम्बाब्वे से जीतकर 8 पॉइंट्स के साथ ग्रुप 2 में टॉप पर रहते हुए सेमीफाइनल्स में पहुंचेगी। तब team india का Semifinal मुकाबला ग्रुप 1 की दूसरे नंबर की टीम से एडिलेड में होगा। इसमें इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया से मैच होने की संभावनाएं ज्यादा हैं।